नमस्कार साथियों, वेलकम टू क्लास अगेन सबकी कक्छा, क्लास अगेन सबकी कक्छा में आप सबी का स्वागत हैं साथियों इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं एक ऐसे मुद्दे के उपर जिसमें आपको पता चलेगा कि सौदी अरबिया जो की एक मुस्लिम कंट्री हैं उन्होंने अपना पहला अलकोहल स्टोर को ओपेन करने की बात कह दिया है यानि कि सौदी अरबिया is preparing to open its first alcohol store in the capital Riyadh और ये सर्व करेगा exclusively to the non-muslim diplomats और ये move हैं मतलब कि इस तरह का जो step लिया गया है सौदी अरबियन government के दोरा इस चर्चा करना चाहता है पोस्ट ओयल एकोनोमी को जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं कि various news article में इस खबर को छापा गया है जैसे कि NDTV, Mint, Times of India, BBC सभी लोग यही लिखते हैं कि सौदी अरबिया opens its first ever alcohol store but it's only accessible to the select group तो आईए हम लोग इस वीडियो में detail में चर्चा करते हैं और देखते हैं कि मामला क्या था तो सौदी अरबिया में जो first alcohol store को open किया गया है ये open किया गया है सौदी अरबिया का capital रियाद में तो सौदी अरबिया का जो ये capital है रियाद इसी रियाद में जो इनका diplomatic quarter है इसी के neighborhood में जहांकि embassies और diplomate लोग रहते हैं इसी जगर पे इस new store को open किया गया है and this news store is strictly restricted to the non-Muslims ऐसा document में कहा गया है ऐसा various news articles के माध्यम से ख़बर निकल के आ रही है The move is a milestone in the kingdom effort led to Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman to open the ultra conservative Muslim country for tourism and business as alcohol drinking is forbidden in Islam जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि इसलाम में alcohol drinking forbidden है मतलब कि कोई भी वैक्ती जो इसलाम को follow करता है वो alcohol drink नहीं कर सकता है इसके बाफ़ूद जो शौदी अरबिया का Crown Prince है Mohammed bin Salman उन्होंने फैसला लिया है कि सौदी अरबिया में alcohol को वो non-Muslims के लिए open करेगा हलांकि अभी तक ये पता नहीं लग पाया है यानि कि ये clear नहीं हो पाया है कि ये जो non-Muslims expatriates है उन्हें इस store का access मिलेगा या नहीं मिलेगा क्योंकि millions of expatriates live in Saudi Arabia वो different countries से एसिया के different countries से जाकर के वहाँ पे reside करते हैं काम करते हैं Egypt से जाकर के लोग वहाँ काम करते हैं क्या इन non-Muslims के लिए ये store को open रखा गया है या नहीं रखा गया है इस बात को अभी तक clear नहीं किया गया है लेकिन इस बात की clarity मिल गई है कि Vision 2030 को ध्यान में रखते हुए Post Oil Economy को बिल्ड करने के लिए Saudi Arabia ने इस step को लिया है और non-Muslim diplomates के लिए ये नया alcohol store को open किया गया है In the neighborhood of the Saudi Arabia's capital रियाद जहां की ये non-Muslim diplomates रहते हैं तो साथियों इस वीडियो में आज के लिए इतना ही मिलते हैं लोग अगली वीडियो में नमस्कार जय हिंद